और बुलेटिन में सबसे पहले चलिए देखते हैं टाइटन्स की टिक टॉक आज मुंबाई के जियो वर्ल्ड कन्वेंशन सेंटर में एन्वीडिया एई सम्मिट इंडिया में दुनिया के दो टॉप सीईयोस के बीच शानदार चर्चा हुई आरायल के चेर्मेन मुकेश अंबाणी और एन्वीडिया के सीईयो जिंसिन हुआंग ने एई आई की दुनिया में भारत की एहमियत और भविश्य पर दिल्चस्प चर्चा की मुकेश अम्बानी ने एन्वीडिया के CEO जेंसेन हुआं का स्वागत किया और इंटेलिजेंस एज की शुरुआत करने के लिए आभार जताया साथ ही उन्हें ने ये भी कहा कि AI ने विश्व भर के आठ अरब लोगों को प्रेड़ना दिया है। बारत के डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर पर बात करते हुए अम्बानी ने कहा कि यूएस और चीन के बाद भारत में तीसरा सबसे बहतरी डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर है हुए है जल्ड है जात पर शाप बाल यूएस और झार पर प्रक्चर है डिजिटल कनेक्टिविटी इंफ्रेस्ट्रक्ट्टर, 4G, 5G and broadband in the world. मुकेश नमानिय ने भरोसा दिया कि लोगों को AI सुविधाओं के लिए फोन या कंप्यूटर नहीं बदलने होंगे. जियो और इंविडिया मिलकर ये सुनिश्चित करेंगे कि मौझूदा डिवाइस पर ही सर्विसेस मिले. तो ने उनले उनले कनात्य न mostra बिलिए ये सिर्भarla मिलतं करेंगे लिए प्रिवाइस कोत अछित्वाइस होंगे करेंगे करेंगे सुनिस्यूदूरбы. हो और आपूले इंपू शे क्वाइन । 뭐 कि अब आपे रिली और अबोल और फो देख साथ विल्म बाहित's क्यूं कंपूले से विरीष udah इसे अविल्ट इजां सकाफ्टुक्ट चाल करो चेंड प्राइब ए्योड कंपूले प्रएंट किरिंश段 विल्मbul क्राइब बीजड अगोडे ए अजे च्टाय। यहां मुकेश नमानिय ने ना सिर्फ जियो की ताकत का परिचे दिया बलकि यह भी बताया कि जियो दुनिया में सबसे सस्ता सिर्फ 15 सेंट प्रती जीवी डेटा देता है असे स्देर सिर्फब सेंटेर के जियुट आपक ब्रती यह बली इंदे यह भी प्रती cooking प्रती सिर्फ सेंट श्राइले कि अन्यान गध।ä कि प्रती इस भट एक जिए ब्सक्राइब हैं इंदि attendance म्लस्तित के जorit यह कि फ्रती यह भी फ्रती इसर्षं है 拳किक kaputek is a GP water technology has delivered customer value between 500 and 700 billion dollars a year on year and u every year India's and this is the depth of the technology to the people of India and this is walk what you described as intelligence we can do to actually दिर्षक्रेश्यूरी चत्राइब जह जह तब है और विर्वाली कि वाजिज अझरोड़ जह जजा लिजह धुषिझटाई जह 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 फिरू जह तूम पूमोभ जह एंचरेश्यूरे फजह हमें जह जह बर्थन्परइसिंज्ट जहीं जह एंजह जह जह बनता हैंजूरे ज जैंसें हुआंग ने कहा कि वो रिलाइंस के साथ पार्टरिशिप करके गौरावानवित महसूस कर रहे हैं उन्हें भरोसा है कि भारत AI क्रांथी का फाइदा ज़रूर उठाएगा जरू जरूर उडरो माजाख ये लिव ит Bu मैं माज़ के ठामश पनौर्टरिश बेर जरूरर तरूर इनूरू घएड़ ऌतव टेर के माज़ जएफ बरूरू ये कि ए लूएत लूरू 2 तरूरू 1 तरूरू जएब़ टतरू शचू एज़िझ से बन।जभ Wiz्तата and I am honored and privileged to be partnered with you to do this and let's make it a promise today that we will work together so that India could take advantage of the intelligence revolution that's ahead of us experience in India first as our Prime Minister has said that this is a new aspirational India what we have today is we are among the only country in the world where the average age of 1.4 billion Indians is below 35 so what is driving our economy is not only new technologies like AI but also aspirations and I believe that you know the Prime Minister and I believe that his leadership in terms of converting India to a premier digital society has been vital and continues to drive activity at the ground level so it's a demography its leadership the third factor is that we as Indians have the raw talent you talked about converting 200,000 people into this but I believe there are millions right if we now see India has become home right among all the companies across the world we are our fastest in growing industry is global competency centers so we do space research in in india we do pharmaceutical research in india i'm sure that dotom tens on them building village chaos in india we are in our own energy industry we do bio energy industry all the energy major shell BP right actually do their innovation in JP so India is fast प्रदान मंत्री मोदी का इसा नित्रित्व मिला है जो AI की एहमियत को समझते हैं उन्होंने लोगों को छे सार पुराना मोदी जी से मुलाकात का एक किसा भी सुनाया When I met Modi Ji, the first time he asked me to meet his cabinet was to, this has got to be about six years ago, he asked me to address his cabinet about artificial intelligence. And I was so surprised, it was literally the first time any government leader, any national leaders asked me to address his cabinet on this particular topic. It was long before anybody was talking about artificial intelligence. और अब बात करते हैं मार्केट की, निफ्टी एक्सपाइरी के दिन बाजार में कंसॉलिडेशन देखने को मिला, सेंसेक्स निफ्टी की फ्लैट क्लोजिंग वी, सेंसेक्स 17 पॉइंट गिरकर 80,065 पर और और निफ्टी 36 पॉइंट गिरकर 24,399 पर बंद वा, मिड कैप, स्मॉल कैप, शेरों में दबाव रहा, एफम, सीजी, रियल्टी, आटो शेरों में गिरावाट तेकने को मिली, और आज के बाजार में सबसे ज्यादा तेजी, बैंकिंग, पीएसी, फार्मा इंडिक्स में दिखी, सेंसेक्स के 30 में से 19 शेरों में खरीदारी, निफ्टी के 50 में से 26 शेरों में बिक वाली रही, पिछले कुछ सालों की तेजी को देखकर बाजार में ना उतने, ये कहना है देश के तीन डिगज फंड मैनेजर्स का, सी एन बी सी आवाज के दिवाली स्पेशल शो में एक सुर में, कोटक एमसी के एमडी एन सी यो निलेश शाह, ICICI Prudential AMC के EDN CIO S.Narin और HDFC AMC के MDN CEO नौनीत मुनित ने कहा, कि आज S.I.P. करने वाले पाँच साल से ज्यादा के नजरिये से बाजार में उतरें, तीनों दिगजों को प्राइवेट बैंकों के वैलिवेशन आकर शक लगते हैं, मैं हम सिरफ शायद पिछले 15 दिन का मुव देखकर तोड़ा सा डर गए हूं, लेकिन क्या इस 15 दिन में जो मुव आया, इसमें कहीं ना कोई कोई लेसन चुपाया है? So, first of all, Anuj by CNBC आवाज के सभी परिवार जनों को दिवाली की हार्दिक सुपकामना है, हम लोग तकरीबन 6-7 महीने से कह रहा है थे कि सोच समझ के निवेश करिए, जहां पर वैल्यूएशन महंगा है, फ्लोटिंग स्टप कम होने की वज़ज़ से जहां पर वैल्यूएशन आसमान को चुँ रहा है, वहां पर साउधानी बरत यह, अब वो चीज़े करेक्ट हो रही है, तो मैसेज वही एकदम सिंपल है, कॉलिटी में निवेश करिए, मुमेंटम में नहीं, वैल्यूएशन पर ध्यान दीचिए, प्राइस के ऊपर नहीं, एन लंबी अवधी के लिए निवेश करिए, और इस करेक्शन को एक उपर्चुनिटी मानिये, अपना एकविटी अलोकेशन बढ़ाने के लिए, नरेन जी, इस समय मार्केट में, एक कॉंटराबेट कहें, या फिर जो मर्जी कहें, जो थोड़ा चलने लगी है, वो है प्राइवेट बैंक्स, लाज प्राइवेट बैंक्स, जो काफी समय से अंडर परफॉर्म कर रहे थे, वहाँ पर थोड़ी से बाइंग शुरू हुई है, आप इसमें पार्टिस्पेट कर रहे हैं, क्या क्या आपको लग रहा यह स्पेस आउट परफॉर्म करेगी? हमरा व्यो एकि बैंकिग प्राइवेट बैंके, बाक्य सभी सेक्टर में वैल्यूएशन एक्स्ट्रा है, पर्फॉर्म करें तो लास्फाइज यूज प्राइवेट प्राइज सेग्मेंट है, जहां प्राइज टो बुक देखेंगे, प्राइवेट सेक्टर बैंक जो बहुत वर्षों तक माना जाता था कि एक प्रॉक्सी है लेकिन पिछले कुछ वर्षों में अगर उन्होंने अच्छा प्रदर्शन नहीं किया है अब ऐसा वैलुइशन हो गया है कि वहां से मार्जिन ओफ सेफटी उनमें काफी बढ़ गई है प्राइवेट बैंक के लावा कुछ और बाई कर रहे हैं आप इस समय या फिर बस जो है एक्जिस्टिंग उसी को संभाल रहे हैं कि अलवा और कोई ही चीप सेक्टर नहीं है लेकिन हम क्या कर रहे हैं स्पेशालिटी केमिकल जैसा सेक्टर बहुत दिन से बाद रिजल्स दे रहे हैं वह जैसा सेक्टर देखना है या नहीं देख रहे हैं और बाकी सेक्टर बहुत कुछ चल गया है उसमें क्या बेजना है और दिवाले के साथ साथ बन रहा है चुनावी मूड भी तो चलिए अब रुख करते हैं चुनावी खबरों का महाराष्ट में विधान सफ़ा चुनाव के लिए नामांकन प्रक्रिया जारी है आज मुंबई की वरली सीट से शिव सेना यूबी टी के नेता आदित्य ठाकरे ने नामांकन दाखिल किया नामांकन से पहले उन्होंने रोड शो किया और अपनी ताकत दिखाई रोड शो के द विधान सफ़ा सीटों पर उपचुनाव के लिए बीजेपी ने अपनी लिस्ट जारी कर दी है बीजेपी ने साथ सीटों पर उमिदवारों के नाम का एलान किया है खाजियाबाद सदर से संजीव शर्मा कुंदर की से राम वीर सिंग कटहरी से धर्मराज निशाद फूल पूर से तीपक पटेल और करहल से अनुजेश यादो को टिकट दिया गया है जबकि खैर से सुरेंदर दिलेर और मजहमा से सुचिसमिता मौरिया को मैदान में उतारा गया है उत्तरवदेश के उपचुनाओं में समाजबादी पार्टी और कॉंगरिस के बीच खीचतान चल रही है और इसी बीच अखिलेश यादो ने सभी नौ सीटों पर उपचुनाओं लड़ने का ऐलान कर दिया है पहले उन्होंने दो सीटें कॉंगरिस के लिए छोड़ दी थी लेकिन कॉंगरिस और ज्यादा सीटें चाहती थी अखिलेश यादो ने एक्स पर लिखा है कि बात सीट की नहीं जीत की है इस रननीती के तहट इंडिया गड़ बंधन के संयुक्त प्रत्याशी सभी नौ सीटों पर समाजवादी पार्टी के चुनाव चिन साइकिल के निशान पर चुनाव लड़ेंगे अखिलेश यादो ने एक और पोस्ट किया कि हमने ये ठाना है सम्मिधान आरक्षन सौहार्द बचाना है बापू बाबा साहिब लोहिया के सपनों का देश बनाना है ओडिसा के पूरी पर चकरवाती तूफान दाना आज देर रात करीब दो बज़े तट से टकराएगा फिलहाल तटी आलाकों पर काफी तेज हवाई चल रही है बताया जा रहा है कि दाना तूफान ओडिसा में भितर कनी का नाशनल पार्ट और धामरा पूर्ट के पास लैंड करेगा लैंड फॉल प्रॉसेस पाँच घंटे तक चलने की समावना है ओडिसा के चौदर जिलों में दस लाख लोगों को शिफ्ट किया गया है पूरी बीच का जाइजा लिया समादाता कुमॉलिका सेन घोश ने और अब आपको बताते हैं कि आज की राजनिती खबर पर क्या है विशेस भारता और चीन के बीच रिच्टों में जमीबर पिगल रही है LSE को लेकर हुए समझाते और इसके बाद मोधी जिन्पिंग की मुलाकात ने दोनों देशों के बीच माहौल को बदल दिया है क्या ये दोनों देशों के बीच रिच्टों के नई शुरुआत है आज आवाज अड़ा में इसी पर होगी बड़ी चर्चा शाम साथ बज़ कर सतावन बिनट पर प्रेक के बाद एक बद फिस से हमका स्वागत है साल भी आयोध्या में दीपोसों पर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने की तैयारी है इस बार आयोध्या 25 लाख दियों से जगमग होगी फिलहाल दिन रात तिये बनाने का काम चल रहा है देखिए लखनव से समवादाता कमले श्रिवास्तों की रिपोर्ट दीपोसों पर दीपोसे जगमग आयोध्या थो आप हर बार देखते हैं चलिए आपको दिखाते हैं इस दीपोसों की तैयारी 25 लाख दियों को सिर्फ 10 दिन में तैयार करना आसान नहीं है इसके लिए 200 गाओं के 6000 से ज़्यादा कुमारों ने दिन रात काम किया है इस बार खास यह है कि हमको जो है राम मंदिर की तरफ से दिया बनाने का मौका मिला है भगवान का और हम लोग यह चाहते हैं कि अब इस बार हमारा दिया भगवान के चरणों में अरपित होगा और जैसे मेरा दिया यहां से जाता है मेरे बैंक खाते में डिजिटल पेमेंट आ जाती है आपकी तो राम मंदिर के लिए बनना है बनना है और जाएगा भी तिन चार सो आत्मी लगा पुरा परवारी लगा है इस बार सरकार ने दिपोट्सों के लिए दियों के इंतिजाम का जिम्मा प्रतिभा प्रेस एंड मल्टी मीडिया कमपनी को दिया था काम समय पर पूरा हो सके इसके लिए कमपनी ने कुमारों के खाते में सीधे पैसे ट्रांसफर किये सबसे अच्छी बात ये रही इस बार कि हमने कुमारों से डिरेक्ट जा करके दिये उठाए इसमें कोई भी बिचॉलिये नहीं इन्वॉल्ड थे, कोई भी मीडियेटर्स नहीं इन्वॉल्ड थे तो जो पैसा पहुचा कुमार को डिरेक्ट उसकी अकाउंट में पहुचा जो बेनेफिट हुआ वो कुमार को डिरेक्ट सारा बेनेफिट उसी को पासान हुआ यूपी में हर साल दीपोटसव पर दीपों का विश्व की रतिमान बनता है जिसके पीछे कुमारों की मेहनत तो है ही इस से इनकी कमाई का एक बड़ा मौका भी तयार हुआ है कमले श्रिवास्तो लखनव तो बुलेटिन में फिलहाल इतना है लेकिन आप ख़बरों पर अपडेट रही है और जुड़े रही है सी एनबी सी आवाज से हमारे सोशल मीडिया हैनल्स के जरीए नमस्कार क्लिवस्त volcano क्लिवस्तires श्रिवस्तों क्लिवस्त Medium क्लिवस्तों